Madhya Pradesh में चल रही भूमाफिया के खिलाफ कार्रवाई में धार पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए धार की विवादित सेंट टेरेसा की जमीन के मामले में मुख्य आरोपी सहित कुल 28 लोगों पर प्रकरण पंजीबद्ध किया है और 12 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। दरअसल सवा दो सौ करोड़ की जमीन के मामले में लंबे समय से मामला चल रहा था, जिसमें आरोपियों ने न्यायालय का न्यायालय को गुमराह किया था। जमीन 100 वर्ष पहले लीज पर दी गई थी, परंतु कूट रचित दस्तावेजों के आधार पर संचालकों ने जमीन को अन्य लोगों को बेच डाला और लंबे समय तक मामला न्यायालय में चलता रहा। वहीं रविवार को धार पुलिस ने आरोपियों पर कई धाराओं में मामला पंजीबद्ध कर लिया है। साथ ही सुधीर दास, एडवोकेट विवेक तिवारी और सुधीर Ujjain को मुख्य आरोपी बनाया गया है। वहीं मामले में कुल 28 लोगों को आरोपी बनाया गया है। धार एसपी आदि प्रताप सिंह ने जानकारी देते हुए ये बताया है कि सवा दो सौ करोड़ की बेशकीमती जमीन के मामले में रविवार सुबह प्रकरण पंजीबद्ध कर 12 लोगों को गिरफ्तार किया गया है।